हेलो दोस्तों कैसे हो आप सब आप सब बढ़िया हो और आज के वीडियो का टॉपिक काफी इंट्रस्टिंग होने वाला है तो अभी रिसेंटली मेरे Redmi Note 7 Pro के लिए MIUI का अपडेट आया तो बेसिकली उस अपडेट में क्या चेंजिस होने वाला है और इसके रिगाडिंग सार 12.0.5 का आया है तो उसमें क्या चेंजिस होने वाला है और कितने MB का अपडेट है वो सब जानकारी भी आपको मैं बताने वालो तो यहाँ पर देख सकते हैं 262 MB का अपडेट आया है तो इस अपडेट में बेसिकली सिफ सिक्यूरिटी पैच जैनवरी मन्थ 2021 का आया है तो यह भी काफी बड़ी बात हो जाती है एक तो फोन पुरान है और उसको सिक्यूरिटी पैच के अपडेट मिल रहे है तो यह अच्छी बात हो जाती है तो 262 MB काफी कम MB होता है तो अगर आपके स्मार्टफोन के लिए अपडेट आ गया है तो आप डेफिनेटली अपडेट क कर दो तो रिबूट करने के बाद थोड़ा सा टाइम लेगा पाच-10 मिट आप वेट करो और मेक शॉर करो कि आपका चार्जिंग जाद हो या फिर आप चार्जिंग में प्लग करके रखे हो तो यहाँ पर कुछ इस तरीके से इंस्टॉल हो रहा है मेरा अपडेट डिक्रि बाद भी अपडेट के वर्जिंस आते रहेंगे तो यहाँ पर देख सकते हूं फोन स्टार्ट हो गया है बैक तो नॉर्मल काफी स्मूथ हो गया और जो इसका सिक्रिटी पैच अपडेट है वो अभी इसके अंदर आ गया आपको में दिखा रहते हो सेटिंग्स में लाके तो इसका जो वर्जिन था 12.0.4 से 12.0.5 वर्जिन हो गया तो आप गया वीडियो काफी सिंपल था काफी शॉट था अगर वीडियो से खुछ भी आपको देखके सिखने मिला होगा तो लाइक करिए चैनल को सब्सक्राइब करिए और ऐसी अमेजिंग इंट्रेसिंग वीड झाल